तो इंडियन लीडरशिप जश्न भी मना रही है कि मुज़ाकरात वो जारी रखेंगे, जगह एक इंच नहीं छोड़ेंगे,
नहीं छोड़ेंगे, वो पुरानी सिचुएशन पे बहाली नहीं होगी।
अच्छा, उससे नहीं, सिर्फ पुरानी सिचुएशन ही, डिप्लॉयमेंट बढ़ा सकते हैं, मिसाइल उन्होंने लगा दिए हैं।
हाँ।
आप लोगों को ज्ञात ही होगा कि भारत और चीन के बीच सीमा पर चल रहे तनाव को कम करने के लिए भारत और चीन के विदेश मंत्रियों की बैठक मास्को में रूस के विदेश मंत्री के मध्यस्थता करने पर हुई थी। यहाँ पर दोनों देशों के विदेश मंत्री एससीओ शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बैठक में भाग लेने के लिए पहुंचे थे। बैठक में कुल पांच सूत्रीय फार्मूला पर सहमति बनी थी, जिसके संबंध में मैंने पिछले वीडियो में विस्तृत रूप से जानकारी दिया भी था। आप लोगों को यह बताते चलें कि यह पांच सूत्रीय फार्मूला केवल सीमा पर यथास्थिति बनाए रखने के संबंध में है। बाकी मामलों के संबंध में आगे की चर्चा दोनों देशों के सैन्य अधिकारियों के बैठकों में, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों की बैठक में तथा वर्किंग ग्रुप की बैठक में तय किया जाएगा। भारत और चीन सीमा पर चल रहे तनाव के मध्य पाकिस्तान की स्थिति बड़ी नाजुक बनी हुई थी। आइए सुनते हैं वहां की मीडिया में इस पांच सूत्री फार्मूला के बारे में क्या चर्चा हो रही है।
अब देखिए, कोई तनाज़ा इनफैक्ट चीन के साथ उनका था ही नहीं। कोई MODI साहब ने उस वक्त कहा क्या, हम पे तो कोई हमला नहीं हुआ, हमारे इलाके में तो वो आया ही नहीं।
हिम्मत नहीं है MODI में, जो ये कह रहे थे ना ये सब की चीन का नाम नहीं ले सकते, उनसे बोलो चीन का नाम तो अभी भी नहीं लिया, चीन की जमीन गिर।
बहुत डिमार्क की हुई सरहद नहीं थी। जैसे मैंने कल कहा, वीरान इलाका था। ए, इसी ने बिपिन रावत ने बयान दिया था ना कि बयक वक्त चीन और पाकिस्तान का मुकाबला कर सकते हैं। इन्होंने डंडों आदमी मार दिए। कभी कभी तारीख में ऐसा वाक़या हुआ कि किसी फौज ने दूसरी फौज के डंडों से आदमी मार दिया, और कहा क्या इस पे उसने?
इसे ज़हनी खब्त कहते हैं शायद अरुण साहब, इस किस्म की कोई इस्तिलाह इस्तेमाल होती है इनके लिए, सब कुछ जानते हुए तस्लीम न करना।
नहीं, देखिए ना, एक जब कोई खब्त में मुब्तला हो जाता है ना, और अब जो है वो जो छोटा सा इलाका उन्होंने ले लिया, किन के जरिए? सीआईए की मदद से तिब्बत के जो गोरीला दस्ते उन्होंने ट्रेंड किए थे और जो एक इंतकामी जज्बा रखते हैं चीन के ख़िलाफ़, और ट्रेनिंग भी उनकी सीआईए ने की थी, अच्छी थी, जाहिर है उसका मेयार बेहतर होगा।
हम्म।
तो वो जो झील के साथ जो वो पहाड़ी इलाका है उस वक्त, उसमें एक तरफ तो वो उस पे वो फातेह बनने की कोशिश कर रहे हैं और इस बुखार को हवा देते जा रहे हैं।
वाज़े करें, बयान करें इसको।
ये वो वाहिद जगह है, मैं तो ये लफ्ज़ इस तरह के कभी ज़िंदगी भर इस्तेमाल नहीं किए, ये वो पंजाबी का लफ्ज़ है जिसे पंगा लेना कहते हैं। खाम खा एक ऐसी सिचुएशन पैदा करना कि आ बैल मुझे मार,
बैठे बिठाए, और ये वो किया, ये वो काम किया।
और इंडियन आर्मी बैल ने तो एक तो ये किया कि मारा इनको, सींगों पे उठाया, वो बुल फाइटिंग में जैसे होता है उठा के फेंक दिया।
जी जी जी, वो नजर आया, नजर भी आया।
दूसरा उन्होंने कमाल डिप्लोमेसी के मैदान में किया, वो उन्होंने ये किया कि उन्होंने कहा बिल्कुल ठीक है, मफाहमत चाहते हैं कि मुज़ाकरात वो जारी रखेंगे, जगह एक इंच नहीं छोड़ेंगे।
नहीं छोड़ेंगे, वो पुरानी सिचुएशन पे बहाली नहीं होगी।
अच्छा, उससे नहीं, सिर्फ पुरानी सिचुएशन ही, डिप्लॉयमेंट बढ़ा सकते हैं, मिसाइल उन्होंने लगा दिए हैं।
हाँ,
तो एक तो ये महाज खुल गया, ये मुसालहत कराई है मास्को ने, इंडियन लीडरशिप जश्न भी मना रही है, लेकिन चीनी जो है डरी हुई है वो।
वहाँ रशिया में, हाँ, डरी
अब मसला ये है, वो आपने सुना हुआ है कि पठान के सीने पर बैठा हुआ बनिया रो रहा था, किसी ने पूछा रो क्यों रहे हो?
हुई है, सहमी हुई है।
कि ये अभी उठ जाएगा मुझे मारेगा। <laughs> एंड डिप्लोमेसी में ये जो घबराए हुए थे, घबराए हुए आदमी ने क्या मुज़ाकरात करना है।
कि फॉरेन मिनिस्टर्स की मुलाकात हुई है और एक पांच निकाती एजेंडे पर उनका इत्तेफाक हुआ है। नहीं करता।
बात यह है कि चाइना फंस गया ना, अगर वो उसको मान लेता है तो वो ये मान गया कि एरिया इंडिया ने हमारा कब्जे में किया, हमने उसको भूल गए, हम उसको छोड़ गए, तो बाकी सारी उम्र के लिए यही जो है ना दाग बहुत बड़ा है और उनको काबू करने के लिए काफ़ी है। जहाँ तक रह गई बात आ, आ, क्या कहते हैं कि इसमें पेशरफ्त क्या हुई, तो जो सफारती सतह पे बातें होती हैं ना वो इसी तरह की ठंडी मीठी अच्छी होती हैं, लेकिन जो ऊपर बैठे हुए हैं उनके सिपाही वो अब कुड़कुड़ करेंगे कि अगर यही करना था तो हमें क्यों बिठाया भाई यहाँ पे और अब वापस बुलाओ। तो ये इतनी आराम से ख़त्म होने वाली बात नहीं है, ये अभी लगेगा पता। और इंडिया का रिएक्शन जो है ना, इंडिया चाहेगा कि उसको डिले करे, डिले करके डिफ्यूज़ करे और चीज़ों में फंसाए, तैयार रहना चाहिए।
अगर आप चाइना और इंडिया में पीस होता है तो पाकिस्तान के हालात मुश्किल में हो जाएंगे।
जी नहीं, हालात नहीं मुश्किल होंगे, पाकिस्तान को इंडिया मुश्किल डालेगा। पाकिस्तान के ऊपर इंडिया की एक तलवार लटक रही है तो, और अब वो इतने बिलियंस की आर्म्स परचेज कर रहा है तो ऑब्वियसली पाकिस्तान को उससे एक इनसिक्योरिटी तो लाहक होनी है। तो पाकिस्तान या तो उस लेवल के वेपन्स खरीद ले या फिर अलायंसेस कर ले।
युद्ध किसी मसले का अंतिम विकल्प होता है। युद्ध के बाद भी बातचीत से ही मसले का निपटारा किया जाता है। भारत हमेशा से ही चीन के साथ शांति का पक्षधर रहा है। इसीलिए हमारे देश के पूर्व प्रधानमंत्री स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू ने हिंदी चीनी भाई भाई का नारा भी दिया था। आप लोगों को यह भी ज्ञात होगा कि आज से करीब चौंसठ साल पहले 29 अप्रैल उन्नीस को भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू और चीन के तत्कालीन प्रीमियर चाउ एन लाई के बीच एक पंचशील समझौते पर भी हस्ताक्षर हुआ था। इस समझौते के अनुसार चीन के क्षेत्र तिब्बत से भारत में होने वाले व्यापार तथा चीन और भारत के आपसी संबंधों के बारे में दिशा निर्देश दिया गया था। दरअसल में पंचशील समझौते के पीछे भी चीन की एक छुपी चाल थी। भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ाद हुआ और चीन उन्नीस सौ उनचास में। अपने आज़ादी के ठीक एक साल बाद ही चीन ने 1950 में तिब्बत पर आक्रमण करके तिब्बत को अपने में मिला लिया। इस प्रकार भारत और चीन के बीच तिब्बत जो एक बफर स्टेट था, अब वह समाप्त हो गया और भारत और चीन की सीमा आपस में मिल गई। इस पंचशील समझौते से भारत ने एक प्रकार से तिब्बत को चीन में शामिल किए जाने की वैधता प्रदान कर दी। लेकिन चीन ने इस पंचशील समझौते की धज्जियां उड़ाते हुए उन्नीस सौ बासठ में भारत पर आक्रमण कर दिया था और भारत के ladakh क्षेत्र का अक्साई चीन वाला इलाका अपने में शामिल कर लिया है, जो आज तक चीन के कब्जे में है। चीन भारत के शांति तथा सद्भावपूर्ण रवैये को हमेशा से कमजोरी समझता रहा है। चीन के असली नियत को समझने के लिए हमारे सभी भारतीय नेतृत्व ने कभी न कभी भूल की है। यहाँ तक कि वर्तमान प्रधानमंत्री भी चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग से व्यक्तिगत संबंध बढ़ाकर संबंधों को प्रगाढ़ करना चाहते थे। उनकी यह मंशा थी कि चीन अब सुधर गया है, लेकिन चीन ने डोकलाम में 2017 में और फिर 2020 में जो झटका दिया वह आज तक भारत भूला नहीं है। क्योंकि आज का भारत उन्नीस सौ बासठ वाला भारत नहीं था, सजग और सक्षम था, इसीलिए चीन के हमले का ऐसा मुंहतोड़ जवाब दिया कि चीन को ही समझौता करने की पहल करनी पड़ी। आगे क्या होगा यह तो वक्त ही बताएगा, पर इस समझौते से एक देश पाकिस्तान बहुत ही परेशान है, क्योंकि भारत और चीन की से जब तनाव बना हुआ था, भारत चीन में उलझा हुआ था, तो पाकिस्तान को थोड़ी राहत थी। लेकिन अब चूंकि भारत चीन से समझौता कर लिया, तब अब पाकिस्तान की परेशानियां बढ़ने लगी हैं, क्योंकि वह लगता है उसको, पाकिस्तान को, कि भारत उस पर फिर हमला कर सकता है या उसके लिए तकलीफ पैदा कर सकता है। युद्ध कोई भी हो, गिद्ध को तो अपनी भोजन पर ही नजर रहती है, और आप समझ ही गए होंगे कि इसमें गिद्ध कौन है। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।